अब आने वाले समय में गाड़ियों की कीमतों में तेजी से आपको कमी होती हुई दिखेगी, यानी अब कारें खरीदना और भी सस्ता होने वाला है। इसके पीछे कोई एक वजह नहीं है, वजह है चार चार बड़ी वजह जिनसे ये साफ हो जाएगा कि अब जो मौजूदा कारें हैं उनकी कीमतों में गिरावट होगी और आने वाली जो गाड़ियां हैं उनकी कीमत भी कम रहने वाली है। तो ये कैसे संभव होगा, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। अगर आपने OkCar247 YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहली वजह है व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी, जिसके बारे में दो वीडियोस मैंने आपके लिए बना दी हैं जिसमें आपको डिटेल से बताया है। लेकिन गाड़ियों के सस्ते होने से इसका क्या मतलब है वो मैं आपको अभी समझा देता हूं। व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी की मदद से पुराने वाहनों से स्टील, रबर, एल्युमिनियम मिल जाएगा, जिससे इसको बाहर से मंगाने की, बाहर से आयात करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये काफ़ी सस्ता कर देगा वाहनों को, जिससे कि नए वाहन जो निर्मित होंगे, जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो यहाँ से ले ली जाएंगी और बाहर से मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो देश के अंदर इनको सस्ते में बनाया जा सकेगा। दूसरी है सरकार जीएसटी कम करने जा रही है। जी हाँ, जल्द ही सरकार गाड़ियों पर लगने वाले 28% जीएसटी को कम कर सकती है। भारत में वाहन निर्माताओं के अनुरोध के बाद केंद्र ने संकेत दिया है कि वह कारों और दो पहिया वाहनों पर जीएसटी दरों को कम करने के लिए बातचीत करने को तैयार है। बुधवार को एक सम्मेलन के दौरान राजस्व सचिव तरुण बजाज ने संकेत दिया कि वे भारतीय ऑटो उद्योग जगत के साथ इस मामले पर आगे चर्चा करने के लिए तैयार हैं। कारों, मोटरसाइकिलों और ट्रक जैसे वाहनों पर मौजूदा जीएसटी दर 28% तक है। जब इसमें राज्य सरकारों के कई टैक्स जुड़ जाते हैं तो फाइनल कीमत जो होती है वो इसके तुलनात्मक रूप से इसको काफ़ी महंगा बना देती है। इसलिए टैक्स की दरों को कम करने के लिए ऑटोमोबाइल उद्योग काफ़ी लंबे समय से अनुरोध कर रहा है। ऐसा माना जाता है कि इस तरह के कदमों से वाहनों के मांग और बिक्री में बढ़ोतरी हो सकती है। हाल ही में society of Indian automobile manufacturer के एक सेमिनार में बोलते हुए राजस्व सचिव तरुण बजाज ने इशारा किया कि सरकार टैक्स को कम करने की संभावना पर विचार कर सकती है। उन्होंने कहा, मुझे आपके साथ जुड़कर बहुत खुशी होगी ये देखने के लिए कि हम जीएसटी दरों पर क्या कर सकते हैं, ये देखने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि कुछ वाहन सेगमेंट को प्रोत्साहन मिल सके जिसके वे हकदार हैं। तीसरा कारण, देश में शुरू होगा SEMICONDUCTOR INDUSTRY. अभी आपने हाल ही में सुना होगा कि चिप की कमी हो गई, SEMICONDUCTOR की कमी हो गई, जिसकी वजह से वेटिंग पीरियड बढ़ गया है या जिसकी वजह से मैन्युफैक्चरर्स पर प्रभाव पड़ रहा है। हालांकि प्रभाव तो पड़ रहा है, जो ये SEMICONDUCTOR है इसकी काफ़ी शॉर्टेज हो रही है। अब इसमें एक सामने ये निकल करके आ रहा है कि देश में ही इस ऑटो इंडस्ट्री के लिए SEMICONDUCTOR INDUSTRY को सेटअप किया जाएगा और ये देश में ही बनेंगे। दोस्तों, जो ये चिप का संकट है ये पूरे विश्व भर में है, हर ऑटो कंपनी इससे परेशान है। और जो ये चिप होती है, जो कनेक्टेड कार फीचर्स होते हैं, टच स्क्रीन वगैरह होते हैं, इनमें काफ़ी काम में आती है।
बेस वेरिएंट में तो ये सब नहीं होता, लेकिन टॉप एंड वेरिएंट में इसकी ज़रूरत होती है, मिड वेरिएंट से ही ये काम में आने लग जाती है। तो अब इसकी जो कमी के चलते अब ज़्यादा वेरिएंट नहीं बन पाएंगे और आने वाले समय में इसका और भी ज़्यादा बुरा प्रभाव सभी ऑटो कंपनियों पर पड़ने वाला है। अब आने वाले समय में जो संकट आने वाला है उसके लिए पहले से ही जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं और भारत कम से कम भारतीय कार और दोपहिया निर्माताओं के लिए समस्या का समाधान खोजने की योजना बना रहा है। चिप की कमी के मुद्दे का स्थायी समाधान खोजने के प्रयास में केंद्र सरकार SEMICONDUCTOR उद्योग स्थापित करने की योजना बना रही है। हालांकि इसका जो इम्पैक्ट है एकदम से तो नहीं दिखेगा, यानी कि एकदम से तो सारी गाड़ियाँ सस्ती नहीं होंगी, लेकिन धीरे-धीरे करके एक साल, दो साल, तीन साल में ये सब चीज़ें अब सेटअप हो जाएंगी ठीक तरीके से, तब रिजल्ट आने शुरू होंगे। तो यानी कि आने वाले कुछ सालों में गाड़ियों की कीमतों में तेज़ी से आपको कमी देखने को मिल जाएगी। वर्तमान में हर वाहन निर्माता इस समस्या का सामना कर रहा है क्योंकि वे आयातित ऑटो उपकरणों पर निर्भर है। मैन्युफैक्चरिंग के लिए ऑटो के पुर्जे मिलने में देरी के कारण नए वाहनों के लिए वेटिंग पीरियड भी बढ़ गया है। अब व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी से आपको जो सामान है वो मिल जाएगा, स्टील, रबर, एल्युमिनियम वगैरह, तो इससे थोड़ी आसानी होगी। थोड़े जो ये नए उद्योग, नई इंडस्ट्रीज़ को भारत में सेटअप किया जा रहा है, इससे भी आसानी हो जाए क्योंकि हमें बाहर से माल नहीं मंगाना पड़ेगा, जिसका प्रभाव ये पड़ेगा कि हमें अपने देश में ही सस्ती कीमतों पे वो सब चीज़ें मिल जाएंगी जो बाहर से आयात की जाती हैं। और दोस्तों ये जो ये SEMICONDUCTOR INDUSTRY को सेटअप किया जा रहा है, कौन इसमें शामिल है, क्या-क्या कैसे कैसे होना है, इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा क्योंकि अभी सारी बातें एक ही वीडियो में समझा पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और लास्ट और चौथा कारण है ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए PLI SCHEME की घोषणा करेगी सरकार और सत्तावन हजार करोड़ रुपए आवंटित करेगी। ऑटो सेक्टर के लिए लोकलाइजेशन और इंपोर्ट पर निर्भरता को कम करने के लिए सरकार की एक बड़ी PLI SCHEME की घोषणा सरकार करने जा रही है। केंद्र सरकार ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी PLI SCHEME की घोषणा करेगी। ऑटोमोटिव कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के इकसठवें वार्षिक सत्र में बोलते हुए केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने कहा कि भारी उद्योग विभाग PLI SCHEME की घोषणा के अंतिम चरण में है और इस सेक्टर के लिए सत्तावन हजार करोड़ रुपए का आवंटन किया जा सकता है। इससे कई सारे फायदे होंगे। एक तो ऑटोमोबाइल INDUSTRY को फायदा होगा, दूसरी चीज रोजगार बढ़ेंगे और लगभग 2024 से 25 तक का समय लग जाएगा इसको सेटअप होने में। ये है क्या PLI SCHEME? देश विदेश की तमाम कंपनियों को भारत में सामान बनाने के लिए आकर्षित करने के हिसाब से सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम शुरू की है। PLI SCHEME के तहत केंद्र सरकार अगले पांच साल के दौरान भारत में सामान बनाने वाली कंपनियों को एक लाख छियालीस हजार करोड़ रुपए का प्रोत्साहन देने जा रही है। घरेलू निर्माण को बढ़ावा देने के लिए आयात बिल में कटौती करने के लिए केंद्र सरकार ने PLI SCHEME को शुरू किया है। इसका उद्देश्य घरेलू इकाइयों में निर्मित उत्पादों पर कंपनियों को प्रोत्साहन देना है। सरकार ने ऑटो उद्योग को विशेष रूप से इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल और SEMICONDUCTOR कंपोनेंट के चीनी आयात निर्भरता को स्थानीय बनाने और कम करने के लिए प्रोत्साहित किया है।
नीति आयोग के chief executive officer Amitabh Kant ने कहा है कि वाहन क्षेत्र में बदलाव इंडिस्पेंसिबल है और हम इलेक्ट्रिक परिवहन व्यवस्था की ओर अग्रसर हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे में भारतीय इलेक्ट्रिक वाहन यानी ईवी क्षेत्र में ग्लोबल लीडर बनने के लिए बदलाव लाने का काम व्हीकल को करना है। अब इन चार कारणों को देखते हुए ये साफ हो जाता है कि अब ज़्यादातर चीज़ें, ज़्यादातर कंपोनेंट्स भारत के अंदर ही बनेंगे, जिससे कि उनकी कमी भी नहीं होगी और ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स को वो सस्ते भी पड़ेंगे। अगर कंपोनेंट सस्ते पड़ते हैं तो गाड़ियों की कीमत में भी कमी आएगी, क्योंकि बीते कुछ सालों में आपने देखा होगा कि कुछ गाड़ियों की कीमतों में हर तीसरे महीने वृद्धि की गई। कंपनियों के प्राइसेस बढ़ाने की वजह से उनकी डिमांड कम हो जाती है, लेकिन मजबूरी के चलते उनको प्राइसेस बढ़ाने पड़ते हैं। कुछ चीज़ों की शॉर्टेज हो जाती है, कुछ कंपोनेंट्स की शॉर्टेज हो जाती है, जिसकी वजह से उनको प्राइसेस बढ़ाने पड़ते हैं। अब जब कंपोनेंट देश के अंदर ही बनेंगे, देश के अंदर ही मैन्युफैक्चरिंग होगी, कहीं बाहर से मंगाने नहीं पड़ेंगे, दूसरे देशों पर निर्भर कम होना पड़ेगा, तो उससे प्राइसेस भी कम होंगे, वेटिंग पीरियड भी कम होगा और गाड़ियां आपको सही कीमत में मिल जाएंगी। तो ये आने वाले दो तीन सालों के अंदर आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। ऑफिशियल न्यूज़ हैं, सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.